आज SUPREME COURT का ये एक फैसला अखबारों में छपा है, मुझे उसके बारे में आपसे बात करनी है। ये जो फैसला है ये एस सी, एस टी और ओ बी सी के आरक्षण से जुड़ा हुआ है और इसका जो असर है वो पूरे देश पर उसका असर होना है, क्योंकि ये SUPREME COURT का फैसला है। संक्षेप में जान लेते हैं, आप में से ज़्यादातर लोगों ने पढ़ भी लिया होगा कि वो फैसला क्या है और उसके डिटेल्स क्या हैं। इसके बारे में आज चूँकि अखबारों में काफ़ी छप चुका है, SOCIAL MEDIA में इस समय काफ़ी उसकी चर्चा है, वो बहुत शेयर हो चुका है, तमाम बड़े अखबारों में ये खबर छपी है। फैसला अगर आप कहें कि एक लाइन में क्या है, तो फैसला ये है कि जो आरक्षण है, जो संविधान से निकली हुई एक व्यवस्था है, इसको लागू करने का या न लागू करने का पूरा अधिकार जो है अब सरकारों को दे दिया गया है। यानी कोई सरकार अगर चाहे तो वो आरक्षण लागू करेगी और अगर न चाहे तो आरक्षण लागू नहीं करेगी। ये SUPREME COURT का फैसला मोटे तौर पर है। मैंने कई बड़े वकीलों से बात की, सबका सबकी यही व्याख्या है कि आज अब इस फैसले के बाद एस सी, एस टी और ओ बी सी के आरक्षण को जब हम अपना संवैधानिक अधिकार मान मान रहे थे, अब वो संवैधानिक अधिकार नहीं है। ये पूरा जिम्मा राज्य सरकारों को दे दिया गया है, केंद्र सरकार को दे दिया गया है कि वो तय करें कि आरक्षण दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मुझे वो एक आप कंफर्मेशन दीजिए कि आप ऑडियो साफ साफ सुन पा रहे हैं, बल्कि मैं लेवल माइक यूज़ कर लेता हूँ, शायद उससे आवाज़ थोड़ी और बेहतर हो जाएगी। और ये मुझे ये भी बताएं कि आप लोग क्या साफ साफ मुझे बिल्कुल सीधा जैसा देखना चाहिए कि मोबाइल फ़ोन पर उस तरह से देख रहे हैं। तो ये जो फैसला है, ये फैसला नागेश्वर राव और हेमंत गुप्ता, ये दो जजों की जो पीठ है SUPREME COURT की, उनके तरफ से आया है। और इस फैसले की ज़रूरत क्यों पड़ी उसकी बैकग्राउंड पर मैं थोड़ा बात करूंगा और उसके बाद इस फैसले की संवैधानिकता पर बात करूंगा और इसका कितना बड़ा असर होने वाला है। मैं बहुत स्पष्ट तौर पर मानता हूं कि आरक्षण के खिलाफ दिया गया अब तक का ये सबसे बड़ा फैसला है। अब तक SUPREME COURT की तरफ से या किसी भी कोर्ट की तरफ से आमतौर पर आरक्षण विरोधी फैसले आते रहते हैं, वो तो आपने देखा होगा, जो भी पढ़े लिखे लोग हैं उनको उन्होंने लगातार देखा होगा कि कोर्ट का एक चरित्र है जिसको लेकर बहुत सारी बातचीत हो चुकी है। ये फैसला जो है ये उत्तराखंड के हाई कोर्ट से SUPREME COURT में आया है और ये फैसले देने फैसले की नौबत इसलिए आई क्योंकि पाँच सितंबर दो हज़ार बारह को उत्तराखंड सरकार ने एक परिपत्र जारी करके एस सी और एस टी आरक्षण को किनारे रखकर राज्य सरकार के पदों को भरने का फैसला किया। तो एक तारीख याद रखिए, पाँच सितंबर दो हज़ार बारह। तो पाँच सितंबर दो हज़ार बारह को उत्तराखंड सरकार एक परिपत्र जारी करती है कि एस सी और एस टी का RESERVATION किनारे रखते हैं और सरकारी पदों को भर लेते हैं। इसके खिलाफ बहुत सारे लोग उत्तराखंड के हाई कोर्ट में गए और उत्तराखंड के हाई कोर्ट ने संविधान की के अनुच्छेदों के आधार पर सोलह चार, पंद्रह चार और सोलह चार की उपधाराओं के आधार पर यह फैसला दिया कि ऐसा नहीं किया जा सकता है, एस सी एस टी का आरक्षण राज्य सरकार को देना चाहिए। लेकिन उत्तराखंड सरकार यहाँ पर संतुष्ट नहीं होती है और वो SUPREME COURT आ जाती है कि नहीं, हमें एस सी एस टी को आरक्षण नहीं देना है और हमारा जो परिपत्र है वो सही है। अब उत्तराखंड सरकार आरक्षण के खिलाफ SUPREME COURT आती है और SUPREME COURT में वो बहुत बड़े महंगे वकील रखती है आरक्षण के खिलाफ बहस करने के लिए। उसमें रंजीत कुमार, मुकुल रोहतगी और पी एस नरसिम्हा, ये तीन वकील उत्तराखंड की सरकार की तरफ से ये आर्ग्यू करने के लिए खड़े होते हैं कि ये जो आरक्षण है इसको अगर हम नहीं देना चाहते हैं तो हम नहीं देंगे, ये राज्य सरकार के अधिकार क्षेत्र के अंदर है। और जो लोग इस फैसले को, इस परिपत्र को चुनौती दे रहे थे, उन्होंने भी अपने तरफ से वकील खड़े किए और इसकी बहस चली। दो जजों की पीठ इस फैसले को सुनने के लिए बैठी और अब फैसला ये है कि राज्य सरकार तय करेगी, ये कोई फंडामेंटल राइट्स नहीं है, ये SUPREME COURT का अब आदेश है। और चूंकि ये SUPREME COURT देश में न्यायिक मामलों पर फैसला करने वाली सबसे बड़ी कोर्ट है और इसको चुनौती सिर्फ और सिर्फ केंद्र सरकार कानून बनाकर कर सकती है। जैसा कि आपने देखा था कि S C S T act के मामले में जब गोयल और ललित की बेंच ने SUPREME COURT से फैसला दिया कि इसमें जमानत हो सकती है, इस धारा का दुरुपयोग होता है, इस इस धारा का उस तरह से इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, एस एस पी की इजाज़त की ज़रूरत पड़ेगी और सरकारी कर्मचारी के लिए उसके बॉस की इजाज़त की ज़रूरत पड़ेगी। तो जब देश में बहुत बड़ा आंदोलन हुआ और लाखों लोग सड़कों पर उतरे, बहुत बड़ा भारत बंद हुआ, तो अल्टीमेटली केंद्र सरकार ने संसद में कानून बनाकर SUPREME COURT के इस फैसले को किनारे रख दिया और आज की तारीख में S C S T act अपने पुराने रूप में लागू है। तो SUPREME COURT जब कोई फैसला देती है तो केंद्र सरकार के पास और संसद के पास ये अख्तियार होता है कि उसको वो उस पर उसके खिलाफ फिर उसको बदलते हुए कोई कानून लाए। तो अब चूंकि इस मामले में बहुत दिलचस्प स्थिति है, बी जे पी की सरकार जो उत्तराखंड में है वो SUPREME COURT में आर्ग्यू करती है कि हम आरक्षण नहीं देना चाहते हैं और महंगे वकील खड़े करती है और उसके आर्ग्यूमेंट के आधार पर SUPREME COURT एक फैसला देता है। देखिए, इसमें अब एक दिक्कत है। अभी तक हम जानते थे और भारत के संविधान की किताबों को हम पढ़कर जहां तक हम सारे लोग जो इस बात पर सहमत हैं कि SUPREME COURT में ये भारत का संविधान मेरे पास है और इसमें पंद्रह चार और सोलह चार ये दो धाराएं स्पष्ट रूप से कह रही हैं कि जो वंचित तबके हैं उनके लिए विशेष प्रावधान किया जा सकता है। और सोलह चार तो बहुत स्पष्ट रूप से कहता है कि जो लोग एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड नहीं है जो समुदाय, उनके लिए सरकार आरक्षण का प्रावधान कर सकती है।
तो जब SUPREME COURT इस मामले पर बैठता है और केंद्र बीजेपी की जो सरकार है उसके वकील ये आर्गू करते हैं कि हम एस सी एस टी को आरक्षण नहीं देना चाहते हैं और इसके आधार पर एक फैसला आता है, तो मेरे ख्याल से ये संवैधानिकता को बहुत स्पष्ट रूप से चुनौती है। और आप अपने जो भी कानून के जानकार हैं उनसे पूछिए कि सिक्सटीन फोर जो है वो कितने स्पष्ट रूप से कहता है कि एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेशन नहीं होने के आधार पर और वंचना के आधार पर आरक्षण राज्य सरकार सरकारें तो देने का फैसला कर सकती हैं। तो ये फैसला जब अब राज्य सरकार के हाथ में जब वो पूरी तरह से दे दिया गया कि आरक्षण हम लें दें न दें, हमारा मन करेगा तो नहीं देंगे, एस सी को मन करेगा तो एस सी को देंगे, एस टी का मन नहीं करेगा तो उनको नहीं देंगे, और ओबीसी को चाहे तो दें न चाहे तो न दें, तो ये बहुत अराजक स्थिति के तौर पर मेरे ख्याल से यहाँ से स्थिति जाएगी। अब मैं आरक्षण का जो प्रावधान है उसको जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने फिलोसॉफिकली जिस तरह से देखा था, मैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट की तरफ आपको ले जाना चाहता हूँ। ये एक पूरी डिबेट जो है वो इंटरनेट पर अवेलेबल है, भारत सरकार की तमाम वेबसाइट्स पर आप उसको देख सकते हैं। आरक्षण की जब बहस होती है संविधान सभा में, जिसने एक तरह से आप भारत राष्ट्र का निर्माण किया जिस संविधान सभा ने, वो बहुत स्पष्ट रूप से कहती है कि राजकाज से लेकर तमाम इंस्टीट्यूशंस में तमाम लोगों की हिस्सेदारी करके राष्ट्र निर्माण होना चाहिए। किसी भी तबके को किनारे रखकर, किसी भी समुदाय को किनारे रखकर ये पूरा कार्य नहीं होना चाहिए। और खास करके जो वंचना के शिकार लोग हैं उनके साथ तो उनको तो राष्ट्र की मुख्यधारा में लाने के लिए तमाम तरह के प्रावधान किए जाने चाहिए। ये संविधान की मूल भावना है। अब एस सी और एस टी निश्चित रूप से भारत के संविधान की उस भावना के हिसाब से राष्ट्र के मुख्य निर्माण राष्ट्र निर्माण में उस तरह से हिस्सेदार नहीं बन पाए हैं, तमाम इंस्टीट्यूशंस में उनकी वो हिस्सेदारी नहीं सुनिश्चित हो पाई है जिसके आधार पर यह कह सकें कि एस सी एस टी भी राष्ट्र के निर्माण में उतना हिस्सेदार बन पाया है जितना उनको बनना चाहिए। तो अगर संविधान की यह भावना है कि आरक्षण होना चाहिए, दो आधार पर होना चाहिए, बहुत स्पष्ट है उसमें कि वंचना के आधार पर, कोई डिप्रिवेशन के आधार पर, और दूसरा कि एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन नहीं होने के आधार पर। इसमें आर्टिकल तीन सौ चालीस आप पढ़िए अभी अगर आपके पास है, इसमें यह भी कहा गया है कि सामाजिक और शैक्षणिक रूप से जो पिछड़े वर्ग हैं, एजुकेशनली और सोशली बैकवर्ड क्लासेज जो हैं, उनके लिए भी विशेष प्रावधान किए जाएंगे। तो ये कैटेगरीज हैं आरक्षण की। हालांकि इस बीच में भारत सरकार ने एक संविधान की मूल भावना की ऐसी की तैसी करते हुए सवर्णों को संतुष्ट करने के लिए आर्थिक आधार पर सवर्ण जातियों को, ये पहला जातिगत आरक्षण है, ई डब्ल्यू एस का आरक्षण भी दिया। तीन दिन के अंदर में उसको संसद में बगैर बहस कराए, राष्ट्रीय बहस कराए उन्होंने ई डब्ल्यू एस का आरक्षण दे दिया, क्योंकि उससे उनको लग रहा था कि सवर्ण एकजुट हो जाएंगे हमारे साथ, और सवर्ण एकजुट हो जाएंगे तो बाकी जातियों को भी वो खींच कर ले आएंगे, क्योंकि ओपिनियन मेकिंग में उनकी बहुत बड़ी भूमिका है। तो संविधान के साथ पहला जो संविधान पर आघात हुआ खास करके आरक्षण के मामले में, ये एन डी ए सरकार करती है दो हज़ार उन्नीस में, केंद्र सरकार, सॉरी लाइट हमारे इलाके की चली गई है, सिर्फ अब हमारे पास जो लाइट है वो इन्वर्टर की लाइट है। तो ये जो पूरा पूरी जो व्यवस्था आई जो ई डब्ल्यू एस की, और उसके बाद ये मेरे ख्याल से दूसरा बड़ा हमला है और इसका जो असर है वो इस देश की पचासी प्रतिशत आबादी पर सीधे तौर पर पड़ने वाला है। ये संविधान की भावना के खिलाफ है, संविधान के आर्टिकल पंद्रह फोर और सोलह फोर के खिलाफ है। मुझे लगता है कि इसको लेकर बहुत गंभीरता से विचार करना चाहिए। राजनीतिक दल, मुझे नहीं मालूम कि कौन इस पर क्या बोलेगा, हो सकता है कि उनको भी लगे और जो विपक्ष के राजनीतिक दल हैं उनको भी ये लग सकता है कि भाई हम अपर कास्ट को क्यों नाराज करेंगे। अपर कास्ट को नाराज करने का मतलब जुडिशरी को नाराज करना है, मीडिया को नाराज करना है, ब्यूरोक्रेसी के एक हिस्से को नाराज करना है, सारे ओपिनियन मेकर्स को, सारे चैनलों के एंकर्स को, सबको नाराज करना है, तो क्यों हम अपर कास्ट को नाराज करें। राजनीतिक दल तो नफा नुकसान में इस तरह से सोच सकते हैं। मेरे ख्याल से यहाँ पर जो दायित्व है वो समाज का है, सोसाइटी का है, जिसने बहुत बहादुरी से अपने S C S T act को बचाया, आरक्षण को अभी तक वो बचाते आ रहे हैं। निश्चित रूप से देखिए, आरक्षण जो है उसको आप हल्के रूप में मत लीजिए। विश्व इतिहास की सबसे बड़ी आर्थिक और सामाजिक क्रांति है जिसने इस देश में पाँच करोड़ लोगों का, लगभग पाँच करोड़ लोगों का वो मिडिल क्लास तैयार किया है जो अदरवाइज तैयार नहीं होता। S C S T और ओबीसी के लाखों लोग आज अगर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में हैं, नौकरियों में हैं, अपने बच्चे विदेश तक भेज पा रहे हैं, इसके पीछे आरक्षण की वो ताकत है जिसने कि जो बाबा साहब का और आपको उसमें साहू जी महाराज का और फूले की परिकल्पना का जो संवैधानिक प्रावधान है, वहां से ये पाँच करोड़ मिडिल क्लास तैयार हुआ है, जिसके जिसकी संतानें इस समय आपको देश में हर जगह मिलेंगे, आरक्षण की संतानें, संविधान की संतानें। तो वो अगर अपने आरक्षण को नहीं बचा पाती है तो अगली अगली पीढ़ी को आपको जवाब देना पड़ेगा कि जब आरक्षण पर हमला हो रहा था तो उस समय आप क्या कर रहे थे। मेरे ख्याल से ये प्रश्न सिर्फ कुछ नौकरियों का नहीं है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में लाख दो लाख सीट्स का नहीं है, ये निश्चित रूप से भारतीय संविधान को और खास करके आर्टिकल पंद्रह फोर और सोलह फोर को बचाने का सवाल है। मेरे ख्याल से आप लोग इसको बिल्कुल गंभीरता से लीजिए। इसको लेकर जो भी आपको समझ बन पड़े, जो आपको SOCIAL MEDIA पर आपको इसको लेकर हैशटैग चलाना हो, समाज में इसको लेकर जागृति करनी हो, सेमिनार करनी हो, गोष्ठी करनी हो, आपको तमाम लेयर्स पर इस पर बात करनी चाहिए। आपको अपने सांसदों को चिट्ठी लिखनी चाहिए, आपको राष्ट्रपति को चिट्ठी लिखनी चाहिए, जो केंद्रीय मंत्री जाएं उनको मेमोरेंडम सौंपिए, आप उनको बताइए कि भाई आरक्षण जो है वो कोई मजाक नहीं है, ये हल्की फुल्की बात नहीं है। अगर हल्की फुल्की बात होती तो इसको फंडामेंटल राइट्स के चैप्टर में क्यों लाया गया है? ये मूल अधिकारों के चैप्टर में सोलह फोर इसलिए है क्योंकि ये मूल अधिकार है, और अगर ये मूल अधिकार है तो, तो जुडिशियरी को ये कहने का कौन सा अधिकार है कि ये वो कहे कि ये फंडामेंटल राइट्स नहीं है।
जो चीज़ फंडामेंटल राइट्स के चैप्टर में है उसके बारे में ये कहना कि फंडामेंटल राइट्स नहीं है, अपने आप में बहुत ही आपत्तिजनक है। कॉलेजियम सिस्टम से जिस तरह की जुडिशरी बनी है वो जुडिशरी लगातार इस तरह के फैसले दे रही है और उसको लेकर संसद की समिति जो कड़िया मुंडा कमेटी है उसने भी रिपोर्ट दी है कि किस तरह से S C S T O B C के जजेज नहीं हैं, और बल्कि जो SUPREME COURT के सीनियर एडवोकेट हैं उन्होंने S C S T act के फैसले के समय उन्होंने कहा भी कि कास्टिस्ट जुडिशरी है और लगातार एस सी एस टी के खिलाफ फैसले दे रही है। तो और इसके देखिए बहुत दिलचस्प बात है कि इस पर इसको लेकर उन पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी नहीं होता है। जब वो कहती हैं कि जजेज जो हैं वो जातिवादी जातिवादी भावना से ये फैसले लिख रहे हैं, तो इस पर कोई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी नहीं होता है। तो असल में SUPREME COURT चाहता ही नहीं कि इस बारे में कोई डिबेट हो, वरना वो बहुत आसानी से सीनियर एडवोकेट इंदिरा जयसिंह के खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करते हैं, अदालत के अवमानना का वो मुकदमा वो उस पर चलाया उन पर चलाया जा सकता था, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। इसका मतलब वो जानते हैं कि उनके न्यायपालिका के चरित्र में कुछ समस्याएं हैं। प्रश्न सिर्फ यही है कि क्या इस समय हम आरक्षण को इसी तरह नष्ट होते हुए देखेंगे? क्या ये पूरा मामला इस तरह से होगा कि सरकार पर मामला है तो आप अगर S C S T O B C की समर्थक सरकार बनेगी उस समय आरक्षण रहेगा, और जिस समय S C S T O B C के हितों के खिलाफ कोई सरकार बनेगी तो इसी तरह उत्तराखंड सरकार की तरह कोई सरकार जाएगी SUPREME COURT में और अपने उसका तो इसकी अब जरूरत भी नहीं रही, वो सीधे कहेगी कि आरक्षण हम नहीं देते हैं। तो क्या इसको इतनी मनमानी पर छोड़ा जा सकता है आरक्षण के मामले को? अगर आपको लगता है कि इसको इतनी मनमानी पर नहीं छोड़ा जा सकता है तो निश्चित रूप से इस पर आपको एजिटेटेड होना चाहिए, आपको नाराज होना चाहिए और आपको अपनी नाराजगी संवैधानिक तरीके से आपको जतानी चाहिए। आ, हम सबकी नज़र इस पर होनी चाहिए कि अलग अलग राजनीतिक दल इस पर क्या पोजीशन लेते हैं, और सरकार अगर चाहे तो उनके लिए बहुत आसान है, वो एक दिन का विशेष सत्र संसद का बुलाकर एक वो एक्ट पारित करके इस फैसले को निरस्त कर सकती है। लेकिन वही बीजेपी सरकार क्या इस काम को करेगी जिसने कि आरक्षण न हो इसके लिए उन्होंने तीन तीन वकील SUPREME COURT में खड़े कर दिए। तो ये प्रश्न जो है ये पूरे न्यायपालिका के चरित्र के साथ ही भारतीय संविधान के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस का और भी एक बहुत बड़ा फिलोसॉफिकल इशू है कि, कि किसको न्याय मिलना चाहिए, क्या उनको न्याय पहले मिलना चाहिए जो ज़्यादा वंचित हैं। इस तरह की बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स पर बात होनी चाहिए, होगी। और अल्टीमेटली एक प्रश्न ये भी है कि अगर S C S T O B C को माइनस करके ये राष्ट्र बनना है तो ये राष्ट्र दरअसल वो बनाने वाले लोग नहीं हैं। जो लोग भी S C S T O B C का आरक्षण का विरोध कर रहे हैं दरअसल वो इस राष्ट्र के विरोधी हैं, इस देश के राष्ट्र निर्माण के खिलाफ हैं। उन कहने को वो भारत माता की जय बहुत जोर से बोल सकते हैं, लेकिन भारत माता की जय का मतलब भारत में लोग रहने वाले लोगों की जय है। और अगर इसमें पचासी प्रतिशत को आप हिस्सा ही नहीं देंगे, उनको आप राजकाज में हिस्सेदारी लेने ही नहीं देंगे, तो आपके भारत माता का जय जो है बहुत खोखला नारा बन जाएगा। आप सिर्फ झंडे और नक्शे से कोई देश नहीं बनता है, लोगों से देश बनता है। तो लोगों की जब हिस्सेदारी नहीं होगी तो ये पूरा राष्ट्र जो है वो एक तरह से एक प्लूटोक्रेसी बन जाएगा। जो प्लूटो ने नारा एक व्यवस्था दी थी कि जो समर्थ और इलीट हैं वही देश चलाएं, तो ये प्लूटोक्रेसी हो जाएगी, ये डेमोक्रेसी नहीं रह जाएगी। तो इस संकट की घड़ी में, जो संविधान पर आए इस संकट की घड़ी में, मुझे लगता है कि आपको इस बारे में और बात करनी चाहिए और लगातार एजिटेटेड होना चाहिए। और आप लोग भी अपने अपने फेसबुक पर मेरे ख्याल से लाइव करें, बात करें, लिखें, अपने जनप्रतिनिधियों को, जैसे मैंने कहा कि उनको बताएं कि ये एक गंभीर प्रश्न है और इस पर बातचीत होनी चाहिए। तो बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। मैं इस बारे में और अगर आपको लगता है, मैं आपके सारे कमेंट्स मैं अभी देख रहा हूँ, तो मैं इनको फिर से एक बार देखकर अगर कोई ऐसा प्रश्न आता है जिस पर मुझे फिर से आपके साथ रूबरू होना चाहिए तो मैं आपको नोटिस कम से कम आधा घंटे पहले बताऊंगा कि मुझे आपसे ये बात करनी है। तो मैं आपसे इस बारे में अगली बार, बल्कि हम कोशिश भी करेंगे कि SUPREME COURT के कुछ एडवोकेट्स के साथ इस पर बात की जाए और समझने की कोशिश की जाए कि इसका भारत की पचासी प्रतिशत जनता के लिए SUPREME COURT के इस फैसले का क्या मतलब है। बहुत बहुत शुक्रिया। Good night. आप स्वस्थ रहें और प्रसन्न रहें, लेकिन एजिटेटेड भी रहें।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।